उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में नगरीय विकास अभिकरण ने मलिन बस्तियों के लोगों को आवास तो दिया, लेकिन मूलभूत सुविधाएं और व्यवस्था करना भूल ही गया। अब यहाँ के लोग गंदगी और बदहाली में रहने को मजबूर हैं। कहीं कूड़े का ढेर लगा है तो कहीं कबाड़ इकट्ठा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं शहर के बीचों बीच स्थित महानगर के निशातगंज में विकसित की गई डूडा कॉलोनी की। स्थानीयों का आरोप है कि यहाँ कॉलोनी बनकर खड़ी तो हो गई, लेकिन पानी की टंकी आज तक शुरू नहीं हो पाई। पेयजल के लिए पिछले आठ सालों से यहां पर संघर्ष लगातार जारी है।
हम निशातगंज में खड़े हैं और डूडा कॉलोनी जो विकसित की गई थी, लोगों को यहाँ पर रखा गया था, वो अनियमितताएं आप यहाँ देख सकते हैं किस तरीके से पेयजल की सबसे बड़ी जो समस्या है और साफ सफाई को लेकर ये जो आप पानी देख रहे हैं ये सबमर्सिबल का है और यहाँ पर एकमात्र सबमर्सिबल लगा है फिलहाल। और ये जो सामने आप टंकी देख रहे हैं, जब ये कॉलोनी पूरी विकसित की गई थी तो ये पूरी टंकी बना के तैयार की गई और ऐसी प्लानिंग की गई थी कि इससे पानी लोगों के घरों तक पहुंचाया जाएगा, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ नहीं हुआ और लोगों को इस तरीके से अलग-अलग तरीके से जो है पानी की व्यवस्था करनी पड़ रही है। हमारे साथ यहाँ पर कई सारे लोग मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे तमाम तरीके से यहाँ पर अनियमितताएँ होती रहीं। ये जब बनी पूरी कॉलोनी विकसित की गई तो क्या टंकी तब से चली या नहीं चली?
नहीं चली, टंकी चलबे नहीं की है। हम लोग से पैसा भी गरीब आदमी दियन, कैसे दियन, टूटे फूटे घर मिले हैं हम लोग का, और सुनवाई नहीं है, न टंकी है न नल चालू है घरन का।
तो यानी कि ना टंकी है तो सीधी सी बात, जब टंकी चलेगी नहीं तो लोगों के घरों में पानी कैसे पहुंचेगा। एक चीज़ यहाँ पर और हम आपसे जानना चाहेंगे, यहाँ पर साफ सफाई की स्थिति बहुत दयनीय है, पीछे भी कूड़ा पड़ा हुआ हर जगह कॉलोनी पे, क्या कोई साफ सफाई के लिए यहाँ पर आता है?
जो हमारे सभासद हैं वो जो है कभी कदार अगर महीने में एक आध बार कूड़ा उठवा दिन तो उठवा दिन, वरना ये ऐसा ही रहता है, सड़ा करता है।
ये कूड़ा को भी सड़ने की व्यवस्था, आप ये सोच सकते हैं कि ये लखनऊ की स्थिति है, यानी कि हम कहीं बाहर की बात नहीं कर रहे, राजधानी लखनऊ की बात कर रहे हैं। जो निशातगंज में वहाँ पर ये पूरी कॉलोनी विकसित की गई थी, लोगों के रहने की व्यवस्था की गई। और हम आपको दिखाना चाहेंगे, सामने आप देख लीजिए, खुद देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर कूड़ा पड़ा हुआ है और तमाम तरीके से इस कूड़े से न केवल लोगों को बीमारियाँ भी हो रही हैं बल्कि तमाम तरीके की समस्याएं भी होती रही। बीते दिनों अभी संचारी रोग अभियान से लेकर सब कुछ चलाया गया और ये दावा किया गया था जितनी भी मलिन बस्तियाँ हैं या जितनी भी लोग हैं उन सभी जगहों पर जा करके, ऐसी जगहों पर जा करके एक अभियान चलाया जाएगा, साफ सफाई करवाई जाएगी, शुद्ध पेयजल दिया जाएगा। तो आखिरकार जब ये सारे वादे किए जा रहे हैं तो फिर ये जो स्थितियां आपके सामने दिख रही हैं ये कहाँ से आ रही हैं, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। अधिकारी जवाब दे नहीं रहे, अधिकारी को जब लोग यहाँ से पहुँच रहे हैं तो कहीं ना कहीं केवल उनको जो है इधर उधर से बहकाने वाली बातें होती है। एक चीज़ और आप सामने देख सकते हैं, ये जो पूरा बना है टंकी के ठीक बगल में, इस तरीके के यहाँ पर कई सारे अवैध निर्माण भी हुए और उसका केवल एक कारण है, जब अधिकारी मौके पर आएंगे ही नहीं, जब अधिकारी स्थिति को देखेंगे नहीं तो आखिरकार ऐसी स्थितियाँ क्यों ना बने। और एक चीज़ ये भी है कि इस तरीके की जगहों से अगर आगजनी जैसी शॉर्ट सर्किट की कोई भी घटना हो रही है तो ये इस पूरी कॉलोनी को भी अपने चपेट में ले सकती है और इस कॉलोनी से निकलने का केवल एक ही प्रवेश द्वार है और निकास द्वार भी एक है।
ये पूरा इधर का रास्ता ब्लॉक है और साथ ही साथ इसके तीनों ओर की जितनी भी स्थितियां हैं सभी जगह से पूरा ब्लॉक है, यानी कि कोई भाग भी नहीं सकता। अब आप कल्पना कर सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर कोई बड़ी घटना हो सकती है। और साथ ही साथ जो साफ सफाई की बातें हैं वो फेल हैं। अब आखिरकार कैसे और क्या होगा ये तो अधिकारी ही तय करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट पवन विश्वकर्मा के साथ आशीष सिंह, live today लखनऊ।